हेलो ऑल, स्वागत है आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल Bhandaru s3 में। आज का रेसिपी है bhindi chutney. ये बहुत टेस्टी होती है, एक अलग तरह का भिंडी का वो टेस्ट आता है। हम ज़्यादातर फ्राई और ये करी बनाते हैं ना, इससे थोड़ा सा अलग सा फ्लेवर होता है। इसके लिए भिंडी और फ्रेश धनिया और ग्रीन चिल्ली चाहिए। पहले भिंडी को ऐसे दो इंच दो इंच पीसेस काटिए। ऐसे दो इंच टुकड़े काटने के बाद देखो ऐसे सब भिंडियों को ऐसे ही दो इंच टुकड़े काट लीजिए। अब थोड़ा सा इमली को मैंने इतना थोड़ा सा ही इमली को ऐसे पानी में भिगोना है और चार हरी मिर्च को काट के रखना है। अब एक पैन रख के उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के उसमें थोड़ा मेथी दाने और राई डाल के अच्छे से फ्राई करना है। वो दोनों अच्छे से फ्राई होने के बाद उसमें हरी मिर्च काट के रखे थे ना, वो भी डाल के एक बार ऐसे ही फ्राई करके उस सबको एक बाउल में ट्रांसफ़र करना है। अब इन सबको एक बाउल में ट्रांसफ़र करने के बाद फिर वही पैन रख के उसमें अगर ऑयल कम हो तो थोड़ा सा ऑयल डाल के हींग, थोड़ा सा हींग डाल के बस। अब इसमें हमने काट के रखे थे ना, वो भिंडी डालना है। अब इस भिंडी को अभी नमक मत डालिए, थोड़ा सा ऐसा मिला के ढक्कन लगा के रोक ली, छोड़ दीजिए। उसके बाद फिर ऐसे ही बीस बीस सेकंड के बाद निकाल के फ्राई करना है। थोड़ा सा अब नमक डालिए, नमक डाल के फिर एक बार मिला के ढक्कन लगा के फिर पकाइए। देखो ऐसे भिंडी को अच्छे से अंदर से सॉफ्ट और बाहर से अच्छे से फ्राई होने तक पकाना है। अब भिंडी अच्छे से पकी थी, हम ये ये सबको ग्राइंड करेंगे। पहले हमने तड़का लगा के रखे थे ना मिर्ची और वो सबका, पहले वो डालेंगे, फिर धनिया। इसमें थोड़ा सा नमक डाल के, नमक आपके हिसाब से डालिए है डालिए, हम भिंडी में भी डाले थे। नमक डाल के पहले इन सबको एक बार ग्राइंड करना है अच्छे से। मैं ना छोटी वाली में बहुत ग्राइंड हो जाती है, इसमें थोड़ा दरदरा ऐसा होना है, इसलिए ये जार लिया था। इसलिए दो तीन बार अच्छे से ग्राइंड होने तक पहले ये सबको मसालों को ग्राइंड करके उसके बाद इमली भी डाल के अच्छे से इमली के साथ भी इसे ऐसे पेस्ट की तरह ग्राइंड करके फिर उसके बाद भिंडी डालना है। भिंडी डालने के बाद ज़्यादा फ्राई ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, ऐसे ही एक पल्स देते ना ऐसा देख, ऐसे दे के निकालना है बस। देखो हो गई। अब ये थोड़ा इसमें वो चिपक चिपक है ना, ये भी चला जाएगा। इसके लिए पहले एक तड़का लगा के उसमें थोड़ा राई, जीरा और फिर थोड़ा सा हींग डाल के अच्छे से फ्राई करना है इन सबको। ये सब अच्छे से फ्राई होने के बाद वो गरम तेल में आप अगर तेल ज़्यादा लिया तो वो चिपकापन भी नहीं होगी। थोड़ा सा मैंने थोड़ा सा ही लिया था। आपको वो चिपक चिपक अच्छा नहीं हो तो थोड़ा तेल ज़्यादा लीजिए। ये सब bhindi को उसमें डाल के ऐसे अच्छे से वो गरम तेल में मिलाते मिलाते हुए ऐसे करना है। stove स्लो फ्लेम में रख के थोड़े टाइम ऐसे ही मिलाइए। ये सब अच्छे से मिलाने के बाद बस ऐसे ही बीस बीस सेकेंड्स ऐसे मिलाना है। उसके बाद ये सबको एक बाउल में ट्रांसफ़र करना है। बस bhindi chutney हो गया था। अभी अभी बनाए ना, थोड़ा चिपकापन होगा, थोड़ी देर बाद वो भी चला जाएगा। आप भी बनाइए, बना के आपके तरफ से हमारे साथ शेयर कीजिए। Thank you, bye.